नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया और नेपाल के बारे में और स्पेसिफिकली नेपाल के प्रधानमंत्री खड्गा प्रसाद ओली के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए, आप यहां पे पढ़ सकते हो कि Khadga Prasad Oli rode on an anti India wave, यानी कि वो पहले एंटी इंडियन वेव के ऊपर इलेक्ट होके आए और एंटी इंडियन स्टांस उन्होंने मेंटेन किया, लेकिन अभी he is now looking at New Delhi for a diplomatic lifeline. तो इस चीज के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। हाल ही में खबर आई है कि नेपाल के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं Pradeep Gyawali, he is on a visit to India. क्यों इस विजिट पे आए हैं, क्या अभी बदलाव आए हैं नेपाल की फॉरेन पॉलिसी में, क्यों वो चाहते हैं कि इंडिया नेपाल के रिलेशंस सुधर जाए, इन सब चीजों के ऊपर एक व्यापक विश्लेषण करेंगे और देखेंगे केपी ओली के चेंज ऑफ स्टांस के बारे में। Let's begin our discussion. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, आप मुझसे कनेक्ट करना चाहते हैं, आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। इसके अलावा study iq आपके लिए है smart course for UPSC 2021। For more information download the app from Google Play Store and don't forget to hit the bell icon and subscribe to our channel study IQ। चलिए पहले खबर के बारे में बात करते हैं। खबर है कि नेपाल के foreign minister Pradeep Gyawali, he is on a 3 day visit to India. तो ये क्यों हुआ? अगर हम लोग बात करें इंडिया और नेपाल के रिलेशंस के बारे में, कुछ सालों से रिलेशंस काफी खराब चल रहे हैं। तो सबसे पहले बैकग्राउंड के बारे में बात करते हैं। अगर बैकग्राउंड की बात करूं तो मैं पूरा इंडिया नेपाल का रिलेशंस आपको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं, केवल 2015 से बात करने वाले हैं, क्योंकि हमारा discussion prominently KP Oli Sharma, Khadga Prasad Oli Sharma से जुड़ा हुआ है। क्यों उनके स्टांस में बदलाव आया है। अगर आपको याद हुआ 2015 में नेपाल ने अपना नया संविधान डिक्लेयर किया था, न्यू कॉन्स्टिट्यूशन आया और उस कॉन्स्टिट्यूशन में कंट्रोवर्सी शुरू हो गई थी मादेसीस को लेकर, राइट। और ये कहा जा रहा था कि मादेसीस को इंडिया का सपोर्ट है। जैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन आया तो बहुत सारे मादेसीस ने प्रोटेस्ट शुरू कर दिया और एक बॉर्डर पे ब्लॉकेड कर दिया। तो नेपाल ब्लॉकेड हुआ, जिसके ऊपर इंडिया का नाम आने लगा। नेपाल ने क्रिटिसाइज किया इंडिया को कि India is promoting the economic blockade of Nepal, although India ने क्लियर कट कहा था कि इसमें इंडिया इन्वॉल्व नहीं है, the block the blockade is being done by the Madhesis. But nonetheless क्या हुआ इसकी वजह से? इसकी वजह से इंडिया की इमेज नेपाल में जरूर खराब हुई। देखिए, अगर हम लोग इंडिया और नेपाल की बात करें, इंडिया में भी बहुत यंग पॉपुलेशन है, नेपाल में भी काफी यंग डेमोग्राफी है और इस यंग डेमोग्राफी ने क्लोजली देखा कि क्या हुआ और यहां पे एक एंटी इंडिया सेंटिमेंट जरूर डेवलप हो गया था 2015 में। और इसी एंटी इंडियन सेंटिमेंट पे जब संविधान आया, उसके बाद जब इलेक्शन हुआ, KP Oli Sharma anti Indian wave पे राइड कर कर इलेक्शन जीत गए और वो प्राइम मिनिस्टर बन गए। अगेन कोएलिशन गवर्नमेंट के प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन एक ही साल के भीतर उनसे बहुत से पार्टी ने सपोर्ट निकाल लिया और 2016 में उन्होंने रिजाइन कर दिया। और जब रेजिग्नेशन हुआ उसके बाद भी इंडिया के ऊपर सवाल उठाए गए, इंडियन सरकार के ऊपर सवाल उठाए गए। ये क्रिटिसाइज कर रहे थे कि India was creating a political scenario against Khadga Prasad Oli. तो 2017 में जब केपी ओली ने रिजाइन किया, उसके बाद कम्युनिस्ट पार्टी के एक और लीडर है Pushpa Kumar Dahal, popularly known as Prachanda, तो he became the prime minister, but again election was called in 2017। तो 2017 में जब जनरल इलेक्शंस हुए, फिर से कम्युनिस्ट पार्टी ने बहुत सारी सीटें जीती, ऑल्दो क्लियर कट मेजॉरिटी नहीं आई, 121 सीटें जीती 275 सीटों वाली हाउस में, तो क्लियर कट मेजॉरिटी नहीं आई, but nonetheless communist party became a very prominent party. और फिर से KP Oli Sharma he became prime minister with the support of other coalition partners. तो ये है डेवलपमेंट 2018 तक। क्यों हम लोग बात कर रहे हैं 2015 से 2018 तक? क्योंकि 2015 से लेकर KP Oli Sharma has been prime minister, 2018 के बाद फिर से प्राइम मिनिस्टर बने हैं। तो इंडिया और नेपाल के relations have soured during this time. In fact they have been at the nadir during this particular period. तो हम लोग बात करते हैं क्यों एग्जैक्टली। देखिए अब बात करते हैं केपी ओली शर्मा के यू टर्न के बारे में। 2016 में जब उन्होंने रिजाइन किया था तो उन्होंने क्रिटिसाइज किया था इंडियन सरकार को। इंडियन सरकार उनके खिलाफ एक पॉलिटिकल सिनेरियो डेवलप कर रही है, ये कहा जा रहा था। तो 2018 में जब वो फिर से प्राइम मिनिस्टर बने तब से उन्होंने कंटिन्यूअसली एंटी इंडिया रेटोरिक शुरू कर दिया। इसके दो रीजन थे, एक तो चाइना है, क्योंकि since KP Oli Sharma he leads the Nepal Communist Party, और दूसरा रीजन तो यही कि एंटी इंडिया स्टांस ऑलरेडी था 2016 से ही। तो अगर हम लोग बात करें केपी ओली शर्मा के बारे में, 2018 से क्या हुआ, देखिए कंटिन्यूअसली एंटी इंडिया स्टेटमेंट्स आ रहे थे और 2018-19 तो have been very bad years. आपको याद होगा रिसेंटली नेपाल ने एक पॉलिटिकल मैप रिलीज किया था जहां पे उन्होंने क्लेम की थी इंडिया की टेरिटरीज। उन्होंने क्लेम किया था कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा को। उसके ऊपर केपी ओली शर्मा का एक स्टेटमेंट भी आया था, बड़ा ही इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट था। उन्होंने क्रिटिसाइज किया था, in fact I would say उन्होंने मॉक किया था इंडिया के एम्बलम को। इंडिया के एम्बलम में लिखा हुआ है सत्यमेव जयते। उन्होंने कहा था इंडिया सत्यमेव जयते फॉलो नहीं करता, इंडिया सिंहमेव जयते फॉलो करता है, क्योंकि चार लायन है हमारे एम्बलम के ऊपर, तो India follows a policy like a lion. This was criticised by KP Oli Sharma. इससे भी एक बहुत ही स्केदिंग स्टेटमेंट आया था कोरोना वायरस के दौरान 2020 में। अगर हम लोग बात करें केपी ओली शर्मा की, उन्होंने कहा था कि इंडिया का जो कोरोना वायरस है वो ज्यादा लीथल है चाइना के कोरोना वायरस से भी। तो इससे क्लियर कट पता चल रहा है कि वो एंटी इंडियन स्टेटमेंट्स देते हुए आ रहे हैं। केपी ओली शर्मा ने एक और स्टेटमेंट दिया था जहां पे उन्होंने क्लेम किया कि भगवान राम नेपाल से हैं। उन्होंने कहा कि अयोध्या इज इन नेपाल। तो कुछ इस तरह के स्टेटमेंट आए थे। तो हम लोगों ने यहाँ पर बात की है यू टर्न की। यू टर्न क्यों? क्योंकि पहले केपी ओली शर्मा का एक डायरेक्शन था एंटी इंडियन स्टांस लेकर, एंटी इंडियन स्टेटमेंट्स, लेकिन अभी कुछ बदलाव आए हैं जिससे उन्होंने एक यू टर्न लिया। अभी he is looking at the support of India. चलिए बात करते हैं क्यों ये यू टर्न क्यों हुआ। 2018 में जब वो प्राइम मिनिस्टर बने तो संविधान में कुछ ऐसी चीजें, नेपाल के संविधान में कुछ ऐसी चीजें कि नो कॉन्फिडेंस मोशन दो साल के बाद ही लाया जा सकता है। तो अभी दो साल उनके टर्म को खत्म हो चुके हैं, तो अभी उनके ऊपर एक खतरा मंडरा रहा है कि मॉरेटोरियम खत्म हो चुका है और उनके जो सेकेंड लीडर हैं पुष्प कुमार दाहाल, जो पहले भी प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं प्रचंडा, वो उनकी सीट लेना चाहते हैं, वो खुद प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं। तो इसकी पॉसिबिलिटी बढ़ चुकी है। इनफैक्ट जो कम्युनिस्ट पार्टी है नेपाल में, उसके अंदर फैक्शनिज्म शुरू हो चुकी है, यानी कि गुटबाजी शुरू हो चुकी है उनके कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर ही। देखिए सिनारियो क्या है, मैंने आपको बताया था कि 275 सीट वाली हाउस है, उसमें CPN communist party of Nepal, UML unified Marxist Leninist, उनके 121 सीट है और यहां पे दो लीडर है, इसमें मैंने आपको बताया एक है केपी और एक है प्रचंडा, और अभी फिलहाल KP is the prime minister. इसके अलावा और भी अन्य पार्टी से Nepali Congress is the main opposition, जिनके 63 सीट्स है, और अभी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल को सपोर्ट है सीपीएन माओइस्ट सेंटर का और राष्ट्रीय जनता पार्टी नेपाल का। तो सपोर्ट है काफी हद तक, वो लोग ऑलरेडी 50% के आंकड़े से आगे हैं, लेकिन खुद के दम पे communist party of Nepal do not have majority. तो अभी जब एक anti KP Oli Sharma wave चल रही है नेपाल में, जहां पे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल में पॉलिटिकल फैक्शनलिज्म चल रही है, जहां पे प्रचंडा चाहते हैं कि वो प्राइम मिनिस्टर बने, दूसरे जो कम्युनिस्ट पार्टी से उन्होंने अपना सपोर्ट हटा दिया है केपी ओली शर्मा से। तो केपी ओली शर्मा ने कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज की। 2020 में उन्होंने क्या किया, कुछ ऑर्डिनेंसेस लाए जहां पे वो ऑपोजिशन पार्टीज को स्प्लिट करने के लिए कोशिश कर रहे थे, लेकिन उनके जो ऑर्डिनेंसेस आए उसकी वजह से ऑपोजिशन पार्टीज स्प्लिट नहीं हुई, इनफैक्ट वो मर्ज हो गई। उनके ऑर्डिनेंसेस की वजह से जो समाजवादी जनता पार्टी है और जो राष्ट्रीय जनता पार्टी नेपाल है, उन्होंने मर्ज कर दिया और उन्होंने थैंक किया केपी ओली शर्मा को। तो काफी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट थी। तो ऑर्डिनेंसेस रूट फेल्ड। इसके बाद केपी ओली शर्मा ने एक और स्टेप लिया, उन्होंने पार्लियामेंट को ही डिसॉल्व कर दिया। तो इस डिसोल्यूशन के बाद एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस राइज हो चुका है और जो केपी ओली है और प्रचंडा है उनके बीच रिफ्ट और भी ज्यादा डीप हो चुकी है। देखिए उन्होंने क्या किया, दिसंबर 2020 में प्रतिनिधि सभा जो लोअर हाउस है उसको डिसॉल्व कर दिया। तो इसकी वजह से जो भी उनके पॉलिटिकल अपोनेंट्स है एकदम शॉक रह गए कि अब क्या करें, क्योंकि KP Oli Sharma is still the prime minister, caretaker government के प्राइम मिनिस्टर है, तो एक और इलेक्शन होगा, तो इलेक्शन कब होगा ये भी caretaker government will decide, right. तो immediately opposition parties have challenged the dissolution of lower house in Supreme Court. Case is still sub judice in the Nepal Supreme Court, agree. लेकिन अब सवाल ये उठता है कि यूटर्न क्या है यहां पे, क्या इनका इंडिया की तरफ स्टांस बदल चुका है? देखिए, why does he need India support now? अगर हम लोग बात करें चाइना की, तो चाइना ऑब्वियसली वांट्स कि जो उनकी कम्युनिस्ट पार्टी है, नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी है, वो यूनिफाइड रहे। ये तो हर एक कम्युनिस्ट पार्टी की पॉलिसी होती है, स्ट्रॉन्ग पार्टी रहे, यूनिफाइड पार्टी रहे। तो China and Xi Jinping wanted KP Oli Sharma, जिनके खिलाफ काफी ज्यादा ऑपोजिशन बढ़ रहा था, वो चाहते थे कि केपी ओली शर्मा हट जाए, यानी कि he must resign and give way to Prachanda. लेकिन ओली ने अपनी पोजीशन और भी स्ट्रॉन्ग कर दी है। अभी लोअर हाउस को उन्होंने डिसॉल्व कर दिया है, सारे political opposition are flummoxed, what to do right now. तो सिनारियो कुछ ऐसे है, अगर सुप्रीम कोर्ट कुछ भी डिसाइड करे, सुप्रीम कोर्ट डिसाइड कर दे कि हाउस को रिस्टोर करे, यानी कि लोअर हाउस जो डिसॉल्व हुआ ये गलत है और हम लोग लोअर हाउस को, प्रतिनिधि सभा को रिस्टोर कर रहे हैं, अगर ये कहा तब भी केपी ओली शर्मा पावर में रह सकते हैं, क्योंकि जब तक डिसीजन आएगा तब तक वो अपोजिशन पार्टी से कहीं ना कहीं सपोर्ट पा ही लेंगे, गुटबाजी कर कर नंबर तक तो पहुंच सकते हैं। ये सिनारियो तो है। इसके अलावा सिनारियो टू भी है, अगर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नए पोल्स होने चाहिए, नया इलेक्शन होना चाहिए ताकि नया मैंडेट आए, तो उसमें भी KP Oli Sharma has an upper hand, क्योंकि he can delay the election. Caretaker government है तो वो कह सकते हैं कि इलेक्शन की मशीनरी रेडी नहीं है and the date can be fixed according to his convenience. तो in any scenario right now KP Oli Sharma's position has become very strong. But one thing has happened, उन्होंने चाइना को सामने ले लिया। अभी जो चाइना का रवैया था कि वो रिजाइन कर दे ताकि कम्युनिस्ट पार्टी स्ट्रांग रहे, तो उन्होंने वो नहीं किया। तो, तो right now China is not really friend of KP Oli Sharma. That is why he is looking towards India's support, not support, I would say India's acquiescence, at least एक फॉर्मल सपोर्ट तो होना चाहिए क्योंकि उनकी पोजीशन स्ट्रेंथन हो जाए। इन सब के इंडिकेशंस क्या है, अगर हम लोग देखें अक्टूबर 2020 से ही, जब से केपी ओली शर्मा कोशिश कर रहे हैं कि वो पावर में रहे, तब से हम लोग देख सकते हैं कि उन्होंने इंडिया की तरफ एक कदम बढ़ाया है। देखिए बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। अक्टूबर 2020 में इंडिया के जो रॉ चीफ है सामंत कुमार गोयल, उन्होंने नेपाल विजिट दी, अपने काउंटर पार्ट से मिले वहां पे। इसके अलावा नवंबर 2020 में इंडिया के जो चीफ है एम एम नरवाने, उन्होंने विजिट किया नेपाल को, अपने काउंटर पार्ट से मिले। और अगर यहाँ पे बात करें तो वहां पे डिस्कशन जरूर हुई थी गोरखा रेजिमेंट के बारे में। This all shows that there is a thawing in the relationship between India and Nepal. जो 2015 से बैड रिलेशंस चल रहे थे, कहीं ना कहीं यहाँ पे एक इंप्रूवमेंट जरूर आई है इंडिया और नेपाल रिलेशंस के बीच। और नवंबर 2020 में इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी श्रृंगला, हर्षवर्धन श्रृंगला ने विजिट किया था। Although not a lot of substance was taken out of this visit, but still a visit by high dignitary foreign secretary was nonetheless important in improvement of India Nepal relations. और अभी जो नेपाल के फॉरेन मिनिस्टर आए हैं प्रदीप ग्यावली, Already he is on visit to India और अभी बात चल रही है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स की, तो इस चीज से हम लोग एक अंदेशा लगा सकते हैं कि आगे चल के इंडिया और नेपाल के रिलेशंस इंप्रूव हो सकते हैं। लेकिन again it all depends on the political scenario of Nepal. Right now KP Oli Sharma is looking towards India. कुछ साल पहले, आई वुड से कुछ महीनों पहले वो एंटी इंडिया थे, लेकिन अभी वो इंडिया की सपोर्ट की तरफ देख रहे हैं। और जो डिसोल्यूशन हुआ उसके बाद ऑलरेडी प्रचंडा का स्टेटमेंट आ चुका है कि केपी ओली शर्मा ने डिसॉल्व किया है at the behest of India. So it's all very very interesting and it depends on Nepal's politics. अगर इसके ऊपर कोई खबर आएगी तो हम आपको जल्द से लाते रहेंगे study iq पर। That is it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. जय हिंद।